पिछले वीडियो पे बहुत लोगों ने कमेंट किया था कि सर ये बताइए कि एक हम अगर 10 बाई 10 फीट का दीवार बनाते हैं 9 इंच मोटाई का, तो उसमें टोटल कितना ईंट लगेगा, साथ में जो उसमें कितना सीमेंट लगेगा, कितना बालू लगेगा, उसका मतलब एक रेट एनालिसिस दीजिए कि टोटल के आप कैलकुलेट करके बताइए कि कैसे उसका कैलकुलेशन निकालेंगे कि अगर कोई एरिया है तो उसमें कितना ईंट लगने वाला है, उसमें कितना सीमेंट लगने वाला है, कितना बालू लगने वाला है। तो मैं इस वीडियो में सब कुछ डिटेल में बताया हूँ एक एग्जाम्पल के थ्रू कि अगर आप एक दस बाई दस फीट का दीवार बनाते हैं नौ इंच मोटाई का, तो उसमें आपका कितना बालू लगने वाला है, कितना सीमेंट लगने वाला है, उसमें आपका लेबर चार्ज कितना लगने वाला है, फिर जो सीमेंट का आपको कितना का पड़ेगा, बालू कितने का पड़ेगी, और जो ईंट है टोटल उसमें कितना ईंट पड़ने वाली है और ईंट का क्या रेट पड़ेगा, एक टोटल कॉस्ट भी बताया हूँ रेट एनालिसिस करके। तो वीडियो एंड तक देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और चैनल पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिएगा। और दोस्तों वीडियो आप ध्यान से एंड तक देखिएगा, अगर एक बार आप ये वीडियो कंप्लीट देख लीजिएगा तो आपका कितना भी बड़ा एरिया है आप आसानी से उस एरिया में अपना सीमेंट, बालू, ईंट और जो भी आपका कॉस्ट है आप निकाल सकते हैं। तो चलिए वीडियो को डिटेल में शुरू करते हैं।
दोस्तों तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलिए यहाँ मैं आपको दिखाता हूँ कि एक 10 बाई 10 फीट का अगर वॉल बनाते हैं, जिसकी आप देख सकते हैं टोटल एरिया 10 बाई 10 फीट का वॉल है, ये आप देख सकते हैं। यहाँ मैं एक ये वॉल बना दिया 10 फीट और ऐसे भी ये 10 फीट है, और इसकी जो मोटाई है वो 9 इंच की दीवार हम यहाँ बना रहे हैं, 9 इंच की, ठीक है। तो यहाँ पे जो हम ईंट का जो साइज लिए हैं, जैसा आप यहाँ पे ईंट का साइज देख रहे हैं, जो यहाँ पे ईंट इस्तेमाल की गई है 9 इंच की है, इसकी आप देख सकते हैं। फिर साढ़े चार इंच की इसकी आप इधर की देख सकते हैं, और इसकी जो मोटाई है आप टू पॉइंट सेवन फाइव यानी दो पॉइंट पचहत्तर इंच की है, 3 इंच से थोड़ी सी कम है। तो यही ईंट इसमें यूज की गई है। तो जैसा मैं आपको बताया दस बाई दस का एक हमने दीवार ले लिया है, एक एग्जाम्पल के तौर पर 9 इंच का दीवार हम बनाने जा रहे हैं। और तो ईंट का जो मैं आपको दिखाया आप देख सकते हैं 9 इंच, और जो हमारा ईंट का चौड़ाई था वो हमने ले लिया, फिर उसकी मोटाई ले ली। अब जो इसमें जो मसाला लगाया जा रहा है, जो मसाला आप जैसे जानते हैं, जैसे ये एक ईंट हो गया, ये एक ईंट हो गई, तो ईंट के चारों साइड, ये तीनों साइड, जैसे इस साइड भी, इस नीचे की तरफ भी और इधर भी, तीन साइड हम मसाला लगाते हैं। तो यहाँ 10 एम एम का कम से कम आपको मसाला लगाना है, तो 10 से 12 एम एम तक का हम एक एवरेज ले लेते हैं। तो हमने यहाँ 12 एम एम ले लिया है, यानी कि 12 एम एम कहने का मतलब है कि आधा इंच, यानी 0.5 इंच का मोटाई का हमने मसाला ले लिया है। अब देखिए, तो ऐसे तो जो ईंट था हमारा बिना मोर्टार का, बिना मसाले का 9 इंच का था, और ऐसे साढ़े चार इंच का था, ऐसे दो पॉइंट पचहत्तर इंच का था। लेकिन जब हम उसमें 12 एम एम का या ऐसे मान लीजिए कि आधा इंच का हम उसमें अगर जोड़ देते हैं, तो हमारा जो ईंट का मोटाई है वो मोटाई हो जाएगा साढ़े नौ इंच का, फिर यहाँ पे 5 इंच का, फिर यहाँ पे तीन पॉइंट टू फाइव इंच का। ये कैसे हो जाएगा, जैसे आप यहाँ 9 इंच में प्लस पॉइंट फाइव इंच आप ऐड कर दीजिए तो साढ़े नौ इंच हो गया। फिर यहाँ साढ़े चार इंच का है, इसमें भी पॉइंट फाइव इंच ये वाला जो है, जो मसाले का मोटाई है वो जोड़ दीजिए, तो फिर वो बढ़ जाएगा, 5 इंच का हो जाएगा। इसमें भी पॉइंट फाइव जोड़ दीजिए तो थ्री पॉइंट टू फाइव होगा, ये हो गया। तो इस तरीके से आप समझ गए। उसके बाद हम क्या करेंगे कि एक ईंट का वॉल्यूम निकाल लेंगे। तो जो ये हमारा मोर्टार के साथ जो ईंट अब आया है उसका हम वॉल्यूम निकालेंगे। तो हमने सेम वही रख लिया जो ईंट का हमारा साइज था, तो हमारा ये आ गया, हमारा ये टोटल इंच में आ गया। अब यहाँ पे क्या है कि इंच को, इंच को इंच टू Cubic feet, inch to cubic feet जो आप बदलते हैं तो उसका क्या होता है, 1728 से आपको डिवाइड करना होता है, ये आप याद कर लीजिएगा। तो हमारा टोटल जब यहाँ पे हमने वॉल्यूम निकालने के लिए टोटल सबको इंटू किया है तो उसको हम कितना 1728 से डिवाइड कर देंगे तो 0.089 हमारा क्यूबिक फीट हमारा ये एक ईंट का वॉल्यूम आ गया। अब हम क्या करेंगे, एक ईंट का जब हमको वॉल्यूम मिल गया तो पूरे दीवार 10 बाई 10 फीट का जो ये दीवार था इसका हम अब वॉल का वॉल्यूम निकाल लेंगे पूरे दीवार का। तो हमारा दीवार कितना था, 10 फीट, फिर 10 फीट और ये हमारा 9 इंच का था, तो हमने वो लिख लिया। फिर उसके बाद हम जब टोटल इंटू कर देंगे, डायरेक्ट हमने यहाँ पे इंच को क्या किया है आप देख सकते हैं 9 इंच था तो 9 इंच डिवाइड बाई, आप जानते हैं कि एक फीट में 12 इंच होता है तो हम उससे डिवाइड कर देंगे तो 0.75 हमारा फीट आ गया। तो हम यहाँ पे डायरेक्ट रख दिए हैं। फिर इसको सबको आप कैलकुलेट करेंगे तो 75 क्यूबिक फीट आपका वॉल का वॉल्यूम आ गया। अब हमें यहाँ पे क्या निकालना है, number of bricks. तो number of bricks निकालने के लिए आपको क्या करना है, जो टोटल आपका ये वॉल का वॉल्यूम आया था वो और divide by one brick volume, यानी कि जो ये आपका एक ईंट का जो वॉल्यूम था वो आपको रखना है। तो हमारा वॉल का वॉल्यूम 75 क्यूबिक फीट आ गया था और एक ईंट का वॉल्यूम हमारा zero point zero eight nine cubic feet आ गया था। तो अब 75 को 0.089 से डिवाइड कर देंगे तो 843 bricks हमारा ये 10 फीट बाई 10 फीट का जो हम दीवार बना रहे हैं, 9 इंच का हमारा यहाँ पे दीवार की थिकनेस है और हमारा जो ईंट का साइज है, ईंट का साइज आप देख सकते हैं मोटार के साथ इतना है, बिना मोटार के साथ इतना है। तो ये जो 843 ईंट आया है ये कहाँ डिफरेंस हो सकता है, ये डिफरेंस यहाँ पे हो सकता है कि जो आपका ईंट है आपके एरिया में वो या तो इससे थोड़ा सा मोटा या पतला होगा, तो यहाँ पे जो है 843 की जगह आपका 900, 950, किसी का 800 ऐसे आ सकता है। अब हम आगे आपको बताते हैं कि इतना जो ईंट लगा है इस दीवार में, तो अब इसमें कितना मसाला लगेगा, यानी सीमेंट लगेगा, बालू लगेगा और साथ में लेबर का चार्ज कितना आएगा और टोटल कितना पैसा लगने वाला है। तो वीडियो एंड तक देखिएगा, वीडियो में बने रहिए। अब सबसे पहले आपको क्या निकालना है, volume of one brick without mortar, यानी बिना मोटार के साथ जो ब्रिक था उसका वॉल्यूम पहले निकाल लेना है। हमने मोटार के साथ निकाला था यहाँ पे, ये देखिए विथ मोटार निकाला था हमने, तो इतना आया था हमारा टोटल, ठीक है, zero point zero eight nine cubic feet. और वहीं अब हमें क्या करना है, बिना मोटार के साथ निकालना है। तो बिना मोटार के साथ पहले हम निकालेंगे तो हमारा ये इंच क्यूबिक इंच में आ गया है। ये जो हमारा टोटल ईंट का जो साइज था, नॉर्मल साइज, ये आप देखिए nine inch, four point five inch और 2.75, सेम हमने वही रखा है, सेम आपको वही लेना है। इसमें आपको जो 10 एम एम बारह एम एम मैं ईंट में जो बोला था कि मसाला तीन साइड जुड़ता है, वो आपको इसमें नहीं जोड़ना है, आपको सिंपल ईंट का एक वॉल्यूम निकाल देना है। आप देख सकते हैं क्यूबिक इंच में हमने निकाल दिया है। अब उसके बाद क्या करना है, volume of bricks in wall, यानी कि कितना आपका ईंट का वॉल्यूम होगा एक वॉल में, जो टोटल हमारा 843 ईंट लगा है, तो उसका वॉल्यूम टोटल ईंट का कितना वॉल्यूम हो गया हमारे उस वॉल में। तो हमारे पास एक ईंट का वॉल्यूम मिल गया ये। अब हमारा टोटल कितना ईंट था, 843 ईंट था, तो वो हम सिंपल से यहाँ रख देंगे। तो हमारा ये आ गया देखिए तिरानवे हज़ार आठ सौ नवासी, क्या आ गया हमारा क्यूबिक इंच, क्योंकि इंच में अभी हम निकाल रहे हैं। अब हमें क्या करना है, इसको हमें, ये अभी तक इंच में चल रहा है, अब हमें इसमें किसमें क्यूबिक फीट में लाना है, तो इसको टोटल को हमें क्यूबिक फीट में बदलना है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, सिंपल सा क्यूबिक इंच को क्यूबिक फीट में बदलने के लिए सत्रह सौ अट्ठाईस से उसको डिवाइड कर दिया जाता है। तो जो टोटल वॉल्यूम आया उसको सत्रह सौ अट्ठाईस से डिवाइड कर दिया हूँ, तो चौवन पॉइंट थर्टी थ्री यानी चौवन पॉइंट तैंतीस क्यूबिक फीट हमारा क्या आ गया, volume of bricks in wall, जो हमारा आठ सौ तैंतालीस ईंट था उसका टोटल का वॉल्यूम आ गया उस दीवार में, कितना, चौवन पॉइंट तैंतीस क्यूबिक फीट। तो हमें ये मिल गया। यानी अब आसानी से हम क्या कर सकते हैं, उस दीवार में से उत, उतने ईंट का वॉल्यूम अब छांट देंगे तो जो हिस्सा बचेगा वो हमारा किसका बचेगा, मसाले का, मोटार का बचेगा। तो अब यहाँ से मोटार का हम वॉल्यूम देख लेते हैं। अब हमें क्या करना है, वॉल्यूम ऑफ मोटार निकालना है। तो वॉल्यूम ऑफ मोटार निकालने के लिए क्या है, volume of wall minus volume of bricks. तो वॉल्यूम of bricks हमने अभी निकाला था 54.33, और वॉल्यूम ऑफ वॉल हमने पहले ही यहाँ पे निकाल रखा था, ये जैसे आप देख रहे हैं वॉल वॉल्यूम, ठीक है, पचहत्तर क्यूबिक फीट आया था। तो सिंपल सा आपको क्या करना है कि volume of wall minus volume of bricks कर देना है, यानी पचहत्तर माइनस जो अभी ये आया था इसको माइनस कर दीजिए, तो आप देख सकते हैं बीस पॉइंट सड़सठ यानी twenty point sixty seven cubic feet, और इसको मीटर क्यूबिक मीटर में बदल दीजिए। तो क्यूबिक मीटर में आपको बदलने के लिए आपको सिंपल से क्या करना है, इसको यहाँ पे three thirty five point three one four seven, इससे अगर आप डिवाइड कर देंगे तो भी आपका क्यूबिक मीटर में आ जाएगा। तो zero point five eight five cubic metre आपका ये वॉल्यूम ऑफ मोर्टार का निकल के आ जाएगा, यानी बीस पॉइंट सड़सठ क्यूबिक फीट आपका वॉल्यूम ऑफ मोर्टार हो गया, और ईंट का जो वॉल्यूम आया था उस टोटल एरिया में चौवन पॉइंट थर्टी थ्री आ गया था, ठीक है। तो अब ये दोनों मिल गया। अब ये हमारा वेट वॉल्यूम आया था, वेट वॉल्यूम। अब हमें ड्राई मोर्टार का देखना है, ये हमारा वेट मोर्टार का था, ठीक है। अब ड्राई मोर्टार का देखने के लिए हमारे पास क्या है कि जब वेट मोर्टार का हमारे पास वॉल्यूम आ गया zero point five eight five, आप देख सकते हैं, तो उसको क्या करना है इंटू वन पॉइंट थर्टी थ्री। अब ये वन पॉइंट थर्टी थ्री क्या है हमारे यहाँ पे थर्टी थ्री परसेंट जो एक क्यूबिक मीटर में हमारा जब वेट से ड्राई में कन्वर्ट करते हैं तो उसके टोटल जो एरिया मतलब वो होता है उसको में इंक्रीज कर दिया जाता है, बढ़ा दिया जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या करना है कि यहाँ पे जीरो हमारा वेट मोटार का जो वॉल्यूम निकला था इतना, अब उसमें हम क्या करेंगे 1.33% उसको इंक्रीज कर देंगे। तो हम जब इंक्रीज कर देंगे तो 0.778 हमारा ड्राई मोटार का वॉल्यूम निकल के आ गया, 0.778 क्यूबिक मीटर। अब हमारा क्या है कि जो मोटार हम इसमें यूज कर रहे हैं वो कितना रेशियो कर रहे हैं, आप जान रहे हैं एक रेशियो छः का हम मसाला लगाते हैं brickwork में, तो वही मैं यहाँ पे लिख लिया हूँ वन प्लस सिक्स यानी सेवन हो गया, सेवन हो गया। अब हमें क्या करना है, सीमेंट का वॉल्यूम निकालना है। तो यहाँ पे हम क्या, सीमेंट का हमारा कितना है, वन है, रेशियो हमारा वन है तो वन लिख लिए और डिवाइड बाई सेवन कर दिए टोटल का, टोटल का आपको नीचे वन डिवाइड बाई सेवन और into zero point seven seven eight, ये क्या है ड्राई मोटार का जो वॉल्यूम आया था वो आपको यहाँ पे इंटू कर देना है। तो जब आप उसको इंटू कीजिएगा तो आपका जो टोटल आंसर निकल के आएगा वो निकल के आएगा zero point one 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 cubic metre. ये हमारा सीमेंट का वॉल्यूम निकल के आया।
अब हमें क्या है कि सीमेंट का जो वॉल्यूम है उससे हमें सीमेंट बैग में जानना है, क्योंकि मार्केट में हमें बैग में सीमेंट मिलता है। तो यहाँ पे zero point one one cubic metre जो आया था वो रख लेंगे और 28.8 से उसको इंटू कर देंगे। अब ये 28.8 कहाँ से आया? अब जैसे आप जानते हैं कि सीमेंट का डेंसिटी कितना होता है, चौदह सौ चालीस के जी पर क्यूबिक मीटर होता है। तो उसको बैग में आप कन्वर्ट करना है तो चौदह सौ चालीस डिवाइड बाई एक बैग में आप जानते हैं पचास किलो होता है। तो जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो अट्ठाईस पॉइंट आठ यहाँ पे निकल के आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, सीमेंट बैग में निकालने के लिए जो उसका वॉल्यूम आया था सीमेंट का zero point one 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 into अट्ठाईस पॉइंट आठ कर दीजिए तो थ्री पॉइंट वन नाइन बैग यहाँ पे आ जाएगा हमारा सीमेंट। लेकिन आप यहाँ पे जानते हैं कि या तो आपको तीन बैग मिलेगा या चार बैग मिलेगा, लेकिन हमारा खपत यहाँ पे लगभग साढ़े तीन बैग का है तो हम वहाँ पे चार बैग ले लेंगे। तो चार बैग हमारा यहाँ पे सीमेंट लग गया। उसके बाद वैसे ही हमें सैंड का वॉल्यूम निकालना है, तो सैंड का हमारा रेशियो कितना था, छः। तो यहाँ पे छः डिवाइड बाई टोटल जो हमारा रेशियो बन रहा था सेवन, तो छः डिवाइड बाई सेवन इंटू हमारा ड्राई मोटार का जो वॉल्यूम था वो कितना आया था zero point seven seven eight, वो हम इसमें इंटू कर देंगे। तो हमारा आप देख सकते हैं कि सैंड का यहाँ पे बालू जो लग रहा है वो zero point six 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 cubic metre लग रहा है। अब हमें क्या है, ये क्यूबिक मीटर में आया, लेकिन ज़्यादातर आप बालू जानते हैं कि क्यूबिक फीट में मिलता है। तो सैंड इन क्यूबिक फीट निकालने के लिए zero point six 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 into three thirty five point three one four seven से आप इंटू कर दीजिए तो twenty three point five two cubic feet आपका यहाँ पे निकल के आ जाएगा सैंड का वॉल्यूम। अब ये टोटल जो आपका इसमें पैसा कितना लगने वाला है वो चीज़ देख लेते हैं। अब यहाँ जैसे देखिए, यहाँ जो सीमेंट है, सीमेंट हमारा यहाँ पे क्या है थ्री पॉइंट टू बैग था। अब मैं आपको जैसे बताया था कि थ्री पॉइंट टू बैग तो आपको कोई देगा नहीं, या तो चार बैग देगा। तो यहाँ चार बैग हमने ले लिया है, चार बैग का चार सौ रुपये के हिसाब से अभी सीमेंट आ रहा है, तो सोलह सौ रुपये का हमारा सीमेंट हो गया। फिर उसके बाद जो हमारा बालू आया था, आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाया था यहाँ पे कि लगभग यहाँ तेईस पॉइंट फाइव टू क्यूबिक फीट बालू आया था, तो वो यहाँ पे हमने कितना ले लिया था, लगभग चौबीस क्यूबिक फीट। चौबीस क्यूबिक फीट और साठ रुपये क्यूबिक फीट के हिसाब से अभी मार्केट में हमारा बालू आ रहा है रिवर सैंड, तो चौदह सौ चालीस रुपये का हमारा बालू हो गया। तो ये दोनों को जोड़ दीजिएगा तो तीन हज़ार चालीस रुपये आपका किसमें, सीमेंट और बालू में चला गया। उसके बाद क्या है कि अब हमारा जो ईंट है, ईंट का कॉस्ट कितना पड़ रहा था, आठ सौ तैंतालीस फीट पीस ये हमारा ईंट लग रहा था, आठ रुपये के हिसाब से एक ईंट मिल रहा है, तो छः हज़ार सात सौ चौवालीस रुपये का हमारा ईंट हो गया। फिर उसके बाद लेबर चार्ज, अब जो मिस्त्री और लेबर लगेगी इस दीवार को बनाने में, दस बाई दस फीट का नौ इंच का दीवार है, तो बीस रुपये प्रति स्क्वायर फीट हमने यहाँ पे रेट दिया है, तो बीस इंटू सौ स्क्वायर फीट आपका टोटल एरिया है, तो दो हज़ार रुपये का आपका लेबर यहाँ पे ले लेगी। तो टोटल जो कॉस्ट हो गया, अब आप देख सकते हैं कि सीमेंट बालू का तीन हज़ार चालीस रुपया, ईंट का छः हज़ार सात सौ चौवालीस रुपया और लेबर का यहाँ पे दो हज़ार, तो ग्यारह हज़ार सात सौ चौरासी रुपया यहाँ पे आपका एक दस बाई दस फीट का अगर आप एक दीवार बनाते हैं नौ इंच का, ग्यारह हज़ार सात सौ चौरासी रुपया लगने वाला है सब कुछ मिला के यहाँ पे बालू, सीमेंट, लेबर चार्ज, ईंट सब कुछ। तो इसी एग्जाम्पल से ऐसे ही आपका कितना भी बड़ा दीवार है, कितना भी बड़ा एरिया है, आप आसानी से निकाल सकते हैं कि उसमें कितना आपका कौन-कौन सा मटेरियल लगने वाला है। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए, मैं कोशिश करूंगा उसका प्रॉपर आपको जवाब देने का। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।